सब्सक्राइब आपका स्वागत है आप लोग अच्छे होंगे और इंजवाय के साथ पढ़ाई भी कर रहे होंगे जैसा कि हम लोग साइंस का क्लास पढ़ रहे थे और आप लोग एंसर देते हैं तो अच्छा भी लगता है कि अब आप लोग को बायोलोजी समझ में आने लग है और आप लोग कोंफिडेंस आ रहा है क्योंकि आप लोग अच्छा देने का प्रयास करते हैं और मुश्टली बच्चों को तो बायोजी अब अच्छे से समझ में आ गया उन लोग के सारे कांसेप्ट क्लियर हो गया है तो आप लोग वीडियो को ध्यान से देखा करें और क्योंकि कोश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं किसी ना किसी एक्जाम से में आए हुए होते हैं तो मैं उमीद करती हूं कि जो चैप्टर सम लोग पढ़ रहा है उसमें आप लोग को अच्छा कमांड हो गया होगा और आने वाले एक्जाम में आप लोग कोश्चन गल और देख लेते हैं पहला कोश्चन है प्राकिर्टिक बनस्पतियों का उसद्यों के रूप में उपयोग सरप्रथम कहां किया गया चीन अमेरीका भारत आश्टेलिया तो चलिए एंसर बता गया कौन सा ऑप्षन आपका राइट होगा इसका उसदी के रूप में सब से पहल कहां किया गया था तो एंसर देने की कोशिस कीजिए तो प्राचीन ग्रंथों में जो आध्यान से यह पता चलता है कि जो प्राकिर्थिक बनस्पतियों का उसदी के रूप में उपियोग है वो सबसे पहले चीन में किया गया था सबसे पहले चीन में किया गया था उसके बाद भारत में हुआ था और किसी भी पौदे का जो आसदिये महत्त होता है वो उसमें उपसित कुछ बिसेश पदार्थ होते हैं जैसे अलकुलाइट्स, ग्लाइकोसाइड, रेजीन, बास्पसील, तेल, गोंद, टेनिन, आद के कारण होता है पौदे के संचाई भाग जैसे जड, बीज, छाल, पत्ती, आद में इकठा होते हैं इस्टोर रहते हैं यहां कुछ और भी पौदे की बात है कुछ और पौदे हैं जो हमारे लिए उसदियों का काम करते हैं जैसे सर्पगंधा, अस्वगंधा, कुछला, अफिम, क्योनीन, ब और दूसरे नंबर पर भारत किया था, चलिए इसकोशन देख लेते हैं निमलिखित में से कौन से पदार्थ पौदों के आउसदियों महत्तों में सामिल है पहला अप्शन है इलकलाइड, सेकंड है ग्लाइकोसाइड, थर्ड है रेजिन, फोर्थ है बास्पसील तेल, पहला दूसरा तीसरा, केवल पहला चोथा पाँचवा, केवल दूसरा चोथा पांचवा उपर इसको इसको रहाएं तो जली से बताएड कौन सा आप्शन आपका हो सकता है तो पौधों का जो प्राकिर्टिक बनस्पतियां जो है इसका उसदियों के रुप में सबसे पहले इसके साथ साथ गोंध भी होता है और यह सारे जो पदार्थ होते हैं वो पौधों के संचाई भाग होते हैं जैसे जड़ है बीज है छाल है पत्ती है आद में यह इस्टोर रहते हैं प्रशन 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 प्रश और साब के काटने और मांसी रोगों में दवाई के रूप में यूज करते हैं तो आपका option no.1 जो है right हो गया next question देखते हैं इस्ट्रिक नन नामक इलकाइड किस पौधे से निकाला जाता है इस्ट्रिक नन नामक इलकाइड किस पौधे से निकाला जाता है कुछला, अफीम, धतूरा, सरब्रगंधा तो चलिए answer दीजे क्या हो सकता है तो इस्ट्रिक नन नामक इलकेलाइड होता है यह आपका कुछला नामक पौधों से निकाला जाता है और यह कुछला नामक पौधों के जड़ से प्राप्त होता है और यह जो होता है जैसे आर्ध नांग वा दिमाग के रोगों में निदान के लिए इसका प्रियोग किया जाता है आपका कुछला नामक जो है बनस्पती इसके जड़ का प्रियोग करते हैं तो आपका आप्शन नंबर फस्ट जो है राइट हो गया कि malaria रोग के लिए कौन सी दवा है जो क्योण नंबर फस्ट हो जाएगा इसकी छाल से मलेरिया या सिनकोना की छाल मलेरिया की जो दवा होती है वो क्यूनिन या सिनकोना की छाल से प्राप्त करते हैं चलिए नेश कोशन देखते हैं मौर्फीन, कोडीन, नाज, केपीन नामक दवाई किस पौधे से प्राप्त होते हैं आपको बताना है कि Morphine, Codeine, Cunein नाज, Cepine नामक दबाई है किस पौधे से प्राप्त होता है Fem, Datura, Cunein उपर उखसर भी तो चलिए जल्दी से एंसर देजी कौनसा option आपका हो सकता है Morphine, Codeine, Cepine नाज, Cepine नामक दबाई किस पौधे की छाल से प्राप्त होता है तो आपका Morphine, Codeine, Cepine, Cepine नाज, Cepine नामक दबाई है यह आपके अफीम के Capsule भाग से प्राप्त होता है जो उसका फल होता है उसको Capsule आकार का होता है इसलिए उसे Capsule फल कहते हैं और यह अफीम के पौधे से प्राप्त होता है जो दर्दनिवारक दबाई है तो आपका Option No.1 जो है राइट हो जाएगा और इसके साथ साथ यह मार्फीन है कोडीन है नाज, Cepine है और इसके साथ और भी दबाई होता है जैसे थीवे नीन, नार्सी इन यह सारी जवाएं दबाई जो है यह अफीम से प्राप्त होती है सेंटो नीन दवाएं किस पौधे से प्राप्त होती है आपको बताना है सेंटो नीन दवा जो है वो किस पौधे से प्राप्त होता है आर्टी मीशिया अश्वगंधा एक वादो दोनो ना तो एक ना तो दो तो चलिए जली जली बता दीजे कौन सा आप्शन होगा बहुत ह सब के बारे में सारे कोश्चन है तो चलिए सेंटोनीन दवाई किस पौधे से प्राप्थ होती है तो सेंटोनीन जो दवा होती है यह आपका आर्टी मीशिया नामक पौधा है उसके पत्ति और तना से प्राप्थ होता है आर्टी मीशिया नामक जो पौधा होता है उसका जो उपयोगी भाग होता है वो पत्ती और तना होता है इससे सेंटोनिन दवाई प्राप्त होती है और यह जो दवा होती है यह आत में जो परजीवी होते हैं जो बैक्टीरिया उनको मारने का काम करते हैं तो आपका option number first जो है इंट्रोपीन और हायोसाइमस जो होता है यह यह अलकलाइड होता है और इसकी दवा से केंद्री नाडी तंत्र के उपर जो असर होता है वो दर्द को कम कर देता है यह किस पौधे से प्राप्त होता है तो यह आपका option number जो first है वैला डोना यह आपका राइट हो जाएगा व यह भाग भाग के जो जो हlor उन्हाना इसके उप्योगी भाग है वो सूखी पतिया और जड़ है और इसकी जो होते हैं यह अंडिया नाडी होता है यह उसको असर करके अभान दर्द में दर्द को कम कर सकता है तो आपको नमर फर्स्ट जो है राइट हो जाएगा बैला डोनाओ के चलिए नेश्ट कोश्चन देख लेते हैं एफेडरीन नमक दवाईया किस पौधे से प्राप्त होती है एफेडरीन नमक दवाईया किस पौधे से प्राप्त होती है और एफेडरा जो पौधा होता उसका उपयोगी भाग जो होता है वो तना होता है और एफेडरीन दवा जो होती है इस आखासी के उपचार के लिए प एफेड्रा, एफेड्रीन दबा जो है एफेड्रा से प्राप्थ होता है, उसी पौधे के नाम पर ही उसकी दबा का भी नाम रखा गया है तो चलिए नेक्स कोशन देख लेते हैं निम्न मेंसे किस पौधे को हिमाले का सोना कहा जाता है यह आपका important question है हिमाले का सोना किस पौधे को कहा जाता है सीबक थोर्न अस्वगंधा धतूरा आउला तो चलिए जल्दी से answer दीजे क्या हो सकता है कौन से पौधे हैं जो हिमाले का सोना कहा जाता है जो आपका सीबक थोर्न होता है इसे हिपोफी भी कहते हैं और इसे हिमाले का सोना कहते हैं यह तो उसको जादूी जहाडी भी कहते हैं जो होता देश का गवह जदी बहु पौधा होता है देश का cvt तकिरो उखता होगा आया हुआ है और बिस्व में जो सरवाधिक सीबक्थॉर्ण होता है यह चीन में पायजाता है उसके बाद भारत में पायजाता है और भारत में जो सीबक्थॉर्ण का सरवाधिक छेतर है वो जम्मु कस्मीर के लद्दाख में है और हिमानचल उत्राखंड और पुरोतर भारत के परवतिय चेत्रों में भी या सीवक्थोर्ण पाया जाता है यह एक बहु पयोगी पौदे के रुप में सामने आया है जिसके जो फल है उसमें बिटामिन खनीजलवर एशीड और बायो मॉलिकूल जैसे अनेक पोसकत्तों से परपूर होते हैं और इसमें लाइसीन जैसे अमीनो अमल भ प्रियोग जाता है और इसका जो तेल होता है उसको घाओ को भरने अलसर से निदान तथा नाव की वाल्ट्रा वायलेट बिक्रर से सुरच्छा प्रदान करने के लिए अधुत्तिय च्हमता रखता है तो आपका नुमर फ़स्ट जो है राइट हो जागा इसलिए हिमाले का स बिस्व में सरवाधिक सीवक थोर्न किस देश में पाया जाता है चीन भारत अमेरिका कनारा तो चलिए बता दीजे इसका एंसर तो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि इस सबसे जादे कहां पाया जाता है तो सीवक थोर्न या हिप पो फी इसे कहते है इसे हिमाले का सोना कह चीन सब्सक्राइब करें जादू जारी साथा और भारत यह भाड़ाया वर प्राइब Gulamalachal Prasaduk एक प्रवतिय के रूप में हीमानका प्रवतिय चेतर के रूप में और यह एक बहुपयोगी पोदे के रूप में है बिटामिन, खनीदलवर, एशिड और बायो मालेकूल्स भी होते हैं इसमें कई पोशक तत्व भी पाया जाते हैं इसमें लाइशिन नामा केमीनो अमली भी पाया जाता है और इसका प्रियोग जो होता है जैम, प्यूरी, अचार, सास, हर्बल, चाय, सीरप, साबम, लोशन, क् पर नाव, जो नौरी, नौरी, अचार, सुरच्छा प्रदान के लिए अधित्तिय युक्दान देता है तो आपका और फ़स्ट जो है राइट हो जाएगा चीनो के चलिए नेश कोशन देख लेते हैं किर्केट के बल्ले किस लकड़ी से बनाए जाते हैं किर्केट के बल्ल output लकडी के बनाये जाते हैं आपके पार किर्कट बनाव को पींड़ी से की मिला आंकर से अग्ड़ी आपका किके बनाए चाल से किक वेय। प्रियोग uy होती है आपको बता ना जो बस्तू के पैकिंग के लिए किस ब्रिंच की चाल algos को मे यो बस्तू के पैकिंग के लिए किस ब्रिंच की लकडि का प्रियोग करते हैं तो आफका कॉंसже ओप्षन डॉओ सकता है तो आपका जो बस्तु की पैकिंग के लिए सिल्वर फर और काली सीरिस नामक लकडी का यूज करते हैं तो आपका option नमर 3 जो है राइट हो जाएगा काली सीरिस जो होता है इसका प्रियोग होता है ये फनीचर बनाने में भी किया जाता है पैकिंग के लिए पेटी बनाने में भी किया जाता है और मकान बनाने के भी काम आता है तो आपको अप्शन नुमर जो है थर्ड जो है राइट हो जाएगा एक बादो दोनों बस्तु के पैकिंग के लिए सिल्वर फर्न और काली सीरिस नामक लखडी का यूज करते हैं नेक्स्ट कोशन देखते हैं सागाउन ब्रिक्ष मुख्यता पाया जाता है सागाउन ब्रिक्ष कहां पाया जाता है उत्तरप्रदेश, मदप्रदेश, करनाटक, केरल तो चलिए बताइए सागाउन ब्रिक्ष कहां पाया जाता है तो सागाउन बिक्षऑ जो होता है यह आपका मध्य प्रदेश में पाया जाता है और सागाउन बख्षऑ का बनस्पतिक नाम होता है देखिए कॉन सा option right हो जाएगा और आप्रोल के फिसाब से आपको एंसर देना है तो खेल का सामान जो बनाया जाता है वो आपको सागोन की लकडि खेल के समान बनाने के लिए अच्छी होती है और इसका जो बनाश्पतिक नाम है वो टेक्टोना ग्रैंडिस है और इसका प्रियोग जो होता है फनीचर रेल्वेश लीपर और खेल का समान वा दर्वाज जयाद बनाने में किया जाता है तो आपको आप्शन नमबर सेकेंड ज आपको आप्षण के हिसाब से बताना है कि रेलवे स्लीपर जो होता है वह कई तरह की लकड़ी का युजकरते हैं तो इसमें आपका सही हो जाएगा यह अमयार होता है यह इसे बनस पतियों वर्जियान थी अचता अवर. जो है के सार्वान नहीं और साल की लखड़ी से लिए की पना गश्ण के लिए और कहीं आव जाता है और साल तो यह हमने चुम के घुछन के लिए कहलता है रखहर हो दिखना हनु। जिए रखानत 吃नांत रखता है एक सोयवीन का तेल लिए और कम क्लिए कौना उप्योगी है किस खेटर के लिए 여러 के लिए और क्या-फ। मैंने भी आपको क्लिए आपको बता द आपकी सब कर दो इसका भी अनाम नहीं नहीं आफका है वो है फिर पॉस्टी आयर इंध्फने के सूरज मुखी, में और सूरज मुखी जो है 90-100 दिन में त्यार हो जाता है इसलिए इसे सघन फसल चक्रमों में सफलता पूर्वक उगाया जाता है और सूरज मुखी का जो तेल होता है वो आसानी से या सीगरता से खराब नहीं होता है इसे काफी तमय तक हम सुरचित रख सकते हैं और इसका तेल रोग से पीरित ब्यक्त होते हैं उनके लिए काफी लाबकारी होता है इसके तेल का जो प्योग होता है वो बनसपती घी के त्यार करने में भी काफी स्वादिस्ट होती है इसे कच्चा या भून कर मुंख़ली की तरह खाया भी जाता है सौइबिंग की जो बीज होती ह और इसकी जो खली होती है खली में जो प्रोटीन की मात्रा होती है वो 40-44 परशंट होती है खली में इसके प्रोटीन की मात्रा होती है 40-44 परशंट होती है और जो पसूर को खिलाने के लिए काम में लाए जाता है और इसमें इसके तेल जो होते है उसमें पॉमिटी का अमल for a new one ऋप्योह हर्दे रोगियों के लिए भहूत ही UPYOG उता है यो सहतूत होता है यह हाकी स्टिक बनाने के लिए प्रीयोग किया जाता है औरहा प्रीयोग हाकी स्टिक, टैनिस, वाट्मिंटन के रेकेट्स और किरिकेट स्टांग बनाने के काम आता है कि उप्षन नमर फंस बढाना महोट के तो आपका जो मेथी के लिए यह मेथी आपके जूगर पेशेंट के यह सामान बना रखने के लिए बहुत होगी है मेथी जो है यह सुगर प्रेशंट के लिए एक आउसधी के रूप में है तो आपको नुबर फर्स्ट जो है राइट हो जाएगा ओके नेस्ट कोश्चन देखते और आज का लास्ट कोश्चन चंदन का ब्रिक्च मुख्यता भारत में कहां पाया जाता है करनातक जसे पताना है चंदन का जो ब्रिक्च होता है यह कहां पाे जाता है ठीच से क्या क्या बनता सीसम होती इसकी लक्डी से फनीचर बनता है रेलेवे Đây बनता है वैगन बनता है दर्वाजे आज बनाने में काम करते हैं सागोन की जो रकड़ी होती उसका भी प्रियोग फनीचर बनाने में रेलवे स्लीपर बनाने में खेल का सामान वा दर्वाजे बनाने में काम करते हैं साल का पौधा होता है उसका प्रियोग फनीचर में रेलव भी यूज फनीचर मकान और इधन के रूप में किया जाता है अखरोड जो होता है उसकी लकड़ी का प्रियोग होता है वो बंदुक का बट और संगीत वादियंद्र बनाने में किया जाता है और आपका बीलो की जो लकड़ी होती उसे किर्केट के बनले बनाये जाते हैं और स सभण कर दो है पादप के बार में कुछ पाथ कर लेते हैं सर्प गंदा के बारे में बात करकेशा उत्याल जुटे हैं हूं नामक दोघ च्वात होती है और इनकी जो पुपक्योगता होती है रेशल पील है तो च धिस्यूछम कर दोड़ haz वह जड़ है और यहां होता है यह इस्त्री रोगों गठिया रोगों जोडों के सूजन में उपचार के लिए असुगंधा का हम यूज करते हैं अगला हम कुछला की बात तो करी लिए हैं कि इसका हम जड़ उपयोगी भाग जो है जड़ है और इस्टिग नन नामक इसका होता है और कियोणिं जो आप जानते हैं सिंकोना जुआ यह निकाला जाता जो मलेरिया की दवा के लिए upyokत होता है और औल यह अजन चानद को केंद्रिय नाडी तंत के ऊपर जो दर्द को कम करने का काम करता है धतूरा जो होता है धतूरा उसका जो उपयोगी भाग होता है उसका फल का रस होता है और जो बालों में जो डैंडर्फ होते हैं उसको हटाने और गले के रोगों के रोगों में काम आता है यह आपका धतूरा आउले का प्रियोग करते हैं वो पेट साफ करने के लिए हेम्रेज में प्रियोग करते हैं और जो खून में दस्त में आता है तो इसको कम करने के लिए प्रसिद आयरवेदिक दवाई जैसे चामन प्रास बनाने के लिए भी आउले का प्रियोग किया जाता है तुलसी का प्रि आपको उसदीयों के बारे में और पॉधों के लकडि के बारे में आप लोग अच्छी जानकारी मिल गई होगी और आप लोग कुछ नया भी सीखे होंगे तो आप लोग द्यान से देखा करें और आपको वीडियो कैसा लगा और कितना कोशन आप सल्ब कर पाएं तो इसका झाल झाल